आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Phase Relation किसे कहते हैं, या फिर हम यूँ कहें कि Phase Relation का कॉन्सेप्ट क्या है, ये कहाँ से आया है, Phase Relation का यूज़ किस क्लासिफिकेशन स्कीम में किया गया है, इसको किसने डेवलप किया है। तो जो Phase Relation है, Phase Relation इसको जो डेवलप किया है वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन जी ने किया है। और Phase Relation का जो यूज़ है वो colon classification में किया गया है। colon classification के जैसे Phase Relation, अब इसको हिंदी में क्या कहते हैं, Phase Relation को हिंदी में बोलते हैं दशा संबंध। देखिए एग्ज़ाम आपका चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे वो आपका केवीएस का हो, एनवीएस का हो, यूजीसी नेट का हो, डीएसएसबी का हो, इवन ऑल कोई भी कोई भी आपका एग्ज़ाम हो, हर एग्ज़ाम में आपके जो है Phase Relation से संबंधित क्वेश्चंस एग्ज़ाम में ज़रूर से ज़रूर पूछे जाते हैं। तो क्या है कि जो Phase Relation क्या होता है, ये किस एडिशन में आया है CC के, तो Phase Relation CC के फर्स्ट एडिशन में आया था। यानी कि Phase Relation यहाँ पे देखिए आप देख रहे होंगे कि पी आर लिखा है, इसको मैंने शॉर्ट में लिखा है। पी आर का मतलब है कि Phase Relation, जो Phase Relation का जो कॉन्सेप्ट आया था वो आया था CC के फर्स्ट एडिशन में आया था। पी आर का यूज हमेशा दो समान विषयों के वर्गांक बनाने के लिए किया जाता था या किया जाता है। Phase Relation के हमेशा जो है कभी एग्जाम में क्या पूछा जाता है, उनके levels कितने होते हैं, तो फेस तो इसको याद रखिएगा, Phase Relation के जो लेवल होते हैं वो तीन लेवल है। एक है हमारा इंटर सब्जेक्ट Phase Relation, दूसरा है इंट्रा फेसेट Phase Relation और तीसरा है इंट्रा एरे Phase Relation. जी हाँ, तो इंटर सब्जेक्ट Phase Relation यानी कि जहाँ पर हम सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका जो जो रंगनाथन जी थे इन्होंने क्या किया, सबसे पहले क्लासिफिकेशन हम क्योंकि कर रहे हैं और ये colon classification की बात हम हो रही है, तो यहाँ पे क्या है, जो रंगनाथन जी ने था उन्होंने क्या किया, जब हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं तो उसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले अगर ब्रॉडर लेवल पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करेंगे, यानी कि सब्जेक्ट को क्लासीफाई करेंगे। तो सबसे पहले इन्होंने क्या किया है, इंटर सब्जेक्ट Phase Relation, ये इसको अलग फाइंड आउट कर दिया, इसका एक लेवल बना दिया। फिर सेकेंड लेवल पे आता है हमारा इंट्रा फेसेट Phase relation, intrafacet phase relation, ये जो Phase Relation का सेकंड स्टेप है या फिर सेकंड लेवल है। और जो तीसरा है हमारा वो है intra array phase relation. Intra array phase relation ये Phase Relation का थर्ड लेवल है। तो देखिए अगर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि Phase Relation में कितने लेवल होते हैं, तो याद रखिएगा Phase Relation में तीन लेवल होते हैं। अच्छे से याद हो गया ना आपको? ठीक है, अच्छी बात है। अब थोड़ा सा नोट, नोट क्या है कि Phase Relation के जो तीन लेवल हैं वो किस, वो, अ, CC के किस एडिशन में आए थे। कभी-कभी एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि जो Phase Relation है, Phase Relation का जो तीन लेवल है वो CC के किस एडिशन में आए हैं, तो वो CC के फिफ्थ एडिशन में इंट्रोड्यूस किए गए थे। I hope अगर आपको समझ में आ रहा होगा कि Phase Relation क्या होता है, Phase Relation का कॉन्सेप्ट कब आया था, किस एडिशन में आया था, किस क्लासिफिकेशन स्कीम में यूज होता है और इसको किसने डेवलप किया था और इसके कितने लेवल हैं। तो यहाँ तक कि आपको समझ में आ गया। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, ये मैंने आपके लिए अपने नोट्स बनाए हैं। जो ये मैंने अपने नोट्स बनाए थे उन्हीं नोट्स को मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब आगे बात आ रही है कि CC का जो फिफ्थ एडिशन था उसमें जो Phase Relation के टाइप्स कितने होते हैं। ठीक है, कभी-कभी एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि Phase Relation के कितने टाइप्स हैं, कितने प्रकार के Phase Relation होते हैं। ठीक है, तो क्या हुआ कि CC के फिफ्थ एडिशन में Phase Relation के फाइव टाइप्स डिसाइड किए गए थे, बट इन CC, CC के जो सेवेंथ एडिशन आया था उसमें एक और, अ, जो टाइप था उसको ऐड कर दिया गया, जिसका नाम रखा गया था टूल। टूल ये ए, टूल, अ, इस Phase Relation को ऐड करने के बाद टोटल क्या हुए थे, Phase Relation कितने हो गए थे, वो छः हो गए थे। ठीक है, यानी कि in the fifth edition of CC five types of phase relation, यानी कि फिफ्थ एडिशन तक की CC के कितने टाइप्स थे, वो फाइव थे Phase Relation के। और बाद में क्या हुआ, CC का जो सेवेंथ एडिशन आया है, सेवेंथ एडिशन में क्या किया गया, CC को, CC में एक और Phase Relation ऐड कर दिया गया, जिसका नाम रखा गया था टूल। अच्छा, अब पहले ये भी जान लेते हैं आखिर ये जो टूल जो एक नया ऐड किया गया Phase Relation, तो वो क्यों ऐड किया गया, इसके पीछे भी एक स्टोरी है। वो ये है कि क्या होता है, जनरली हम जब CC में colon classification कर रहे होते हैं तो क्या होता है, जब दो एक जैसे सब्जेक्ट्स होते हैं, यानी कि दो समान विषयों को एक साथ जब हम उनका क्लासिफिकेशन कर रहे होते हैं, उनका जब क्लास नंबर बना रहे, सॉरी कॉल नंबर बना रहे होते हैं, तो उसमें क्या होता है, ज़ीरो से ऐड होता है, उसको ज़ीरो लगा करके उसको जोड़ा जाता है। तो उसमें क्या होता है, ज़ीरो और ओ ये दोनों ही एक जैसे दिखते हैं, तो इन दोनों में सिमिलरिटी होने की वजह से लोग इसमें कंफ्यूज हो रहे थे कि यहाँ पर ज़ीरो का यूज़ हो रहा है या फिर ओ का, इंग्लिश में जो ओ है उसका यूज़ हो रहा है। तो इस कंफ्यूजन को रिमूव करने के लिए, इसको जो है तो पूरी तरीके से ख़त्म करने के लिए, रिमूव करने के लिए यहाँ पर क्या किया गया, एम्परसैंड का यूज यूज़ किया गया है। एम्परसैंड का जो है यूज़ किया गया, यानी कि जो एंड का साइन होता है उसका यूज़ किया गया। ठीक है, अब कब किया गया, किस एडिशन में किया गया, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। CC में सिक्स्थ एडिशन तक, यानी कि CC का जो फर्स्ट एडिशन एडिशन था, फर्स्ट एडिशन से लेकर के सिक्स्थ एडिशन तक की किसका यूज़ किया गया, ज़ीरो से इसको जोड़ा जाता था, यानी कि छः सॉरी पांच जो टाइप्स बताए थे अभी आपको Phase Relation के, उनको उनका यूज़ किया जाता था। लेकिन जब CC का जो सेवेंथ एडिशन आया तो उसके सेवेंथ एडिशन में ज़ीरो के स्थान पर ज़ीरो को हटा करके उसको रिमूव करके किसका यूज़ किया जाने लगा, एम्परसैंड का यूज़ किया जाने लगा। क्योंकि लिखते समय जो भी हमने आपको बात बताई कि शून्य यानी कि ज़ीरो और ओ एक जैसे लगते थे, इसलिए लोगों को कंफ्यूजन होता था। उनके कंफ्यूजन को रिमूव करने के लिए, दूर करने के लिए क्या किया गया कि एम्परसेंड का यूज़ किया जाने लगा। अब ये मैंने पूरी एक टेबल बना दी है, इसके थ्रू हमें पता चल जाएगा कि Phase Relation के टाइप्स कितने होते हैं, उसके अलावा उनके लेवल कितने होते हैं और किस लेवल के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो देखिए, जब हम Phase Relation के टाइप्स की बात कर रहे हैं तो अभी तक की पहले मैंने कितने बताए थे, पहले Phase Relation पांच थे। कहाँ से, किस एडिशन से कि, किस एडिशन तक की, फर्स्ट CC के फर्स्ट एडिशन से लेकर के सिक्स्थ एडिशन तक की Phase Relation के पांच प्रकार थे। बाद में जो है क्या किया गया, जो छठा जो Phase Relation ऐड किया गया उसका नाम था टूल। तो इस प्रकार से टोटल जो है हमारे Phase Relation कितने हो गए, वो हो गए सिक्स, जिसको हम G B C D T और आई इस नाम से याद कर सकते हैं। अब कैसे, अब इसको हम जैसे क्या होता है, अक्सर हम भूल जाते हैं, तो इसको हमें याद रखने के लिए हम क्या करते हैं, एक ट्रिक लगाते हैं और उस ट्रिक के थ्रू हम कभी भी जो Phase Relation का जो स्टाइल है, यानी कि जो उसके स्टेप्स हैं, यानी कि किस स्टेप के बाद क्या चीज़ आएगी, है ना, वो हम भूल जाते हैं, तो उसको हम कभी भी भूल नहीं पाएंगे। क्या है ट्रिक लगाते हैं कि पहला है हमारा जनरल, दूसरा है बायसनेस, बायस, तीसरा है comparison, C for comparison, D for difference, T for tool and I for influence. अब इन छहों को हमें याद करना है। अब हम इसको ट्रिक लगा के कैसे याद करेंगे, क्या है, जनरली लोग बायस हो जाते हैं, लोगों में कंपैरिजन करने लगते हैं और जिससे एक दूसरे के बीच एक डिफरेंस क्रिएट हो जाता है और उसी टूल को वो अपना इन्फ्लुएंस कर लेते हैं, उसी टूल से वो अपने को दूसरों को क्या कर लेते हैं, इन्फ्लुएंस कर लेते हैं। यानी कि जनरली बायस होकर लोग कंपैरिजन करते हैं और कंपैरिजन करके लोगों में क्या हो जाता है, डिफरेंस क्रिएट हो जाता है, जिसको ये एक टूल की तरह यूज़ करते हैं और लोग इससे इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। I hope आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। यानी कि Phase Relation में क्या है, जनरली लोग क्या होते हैं, जी हाँ, बायस होते हैं और फिर बायस होकर के क्या करते हैं, कंपैरिजन करने लगते हैं। फिर जब जहाँ पे कंपैरिजन आने लगता है तो लोगों में क्या हो जाता है, एक डिफरेंस क्रिएट होने लगता है और जो इस डिफरेंस को वो लोग क्या करते हैं, दूसरे लोग एक टूल की तरह यूज़ करते हैं और उस टूल को से दूसरे लोग क्या हो जाते हैं, इन्फ्लुएंस्ड हो जाते हैं। तो G B G B C D T और आई, ये हमारे Phase Relation के क्या हो गए, टाइप्स हो गए। I hope आपको ये ट्रिक समझ में आई होगी। अब चलिए हम बात करते हैं Phase Relation के टाइप्स जानने के बाद अब हम बात करेंगे कि Phase Relation के लेवल कितने होते हैं। तो कैसा, तो इसके जो लेवल हैं वो कितने हैं, अभी मैंने कितने बताए थे आपको, तीन लेवल होते हैं। पहला लेवल है,
वो तीन लेवल हैं। पहला है इंटर सब्जेक्ट Phase Relation, दूसरा है इंट्रा फेसेट Phase Relation और तीसरा है इंट्रा एरे Phase Relation. तो सब्जेक्ट, जैसा कि आप जानते हैं, सब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, विषय।
फेसेट, फेसेट का मतलब होता है पक्ष और एरे, एरे का मतलब होता है पंक्ति। ठीक है, तो एग्ज़ाम में अलग-अलग प्रकार से पूछा जाता है। कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि, अ, Phase Relation में जो interface, uh, inter subject phase relation ये क्या होता है। तो अब जब कभी अगर मान लीजिए सब्जेक्ट, अ, Phase Relation के बारे में पूछ ले, इंट्रा फेसेट Phase Relation के बारे में पूछ ले, या फिर इंटरा, तो जैसा कि मैंने बताया आपको कि अब हम इस प्रकार से एक टेबल ऐसी बना ली है हमने जिससे आपको आसानी से ये याद हो जाएगा कि इंट्रा सब्जेक्ट Phase Relation क्या है, फेसेट कहाँ पे आएगा और एरे कहाँ पर आएगा। तो देखिए अगर सब्जेक्ट की बात हो रही है तो इसको हम याद करेंगे A B C D E F नहीं आएगा, इसमें क्या आएगा जी। अब ए किसके लिए यूज होगा, जनरल के लिए, बी यूज होगा बायसनेस के लिए, सी यूज होगा कंपैरिजन के लिए, डी यूज होगा किसके लिए, डिफरेंस के लिए, और ई यूज होगा टूल के फॉर्म में, और जी यूज होगा इन्फ्लुएंस के फॉर्म में। अब इसको याद कैसे करेंगे, याद करने के लिए भी एक ट्रिक हम यूज करते हैं जिससे हमको आसानी से याद हो जाए। अब क्या है, A B C D very easy, ठीक है, तो A B C D very easy. तो इस प्रकार से हम याद कर सकते हैं कि अगर इसके स्टेप के बारे में पूछा, पूछ लिया जाए, सीरियल नंबर के बारे में, तो हमको इजीली याद रहेगा कि A B C D very easy. हम्म, तो यानी कि ई जी, बस अब हमको ये याद रखना है कि ई के बाद एफ नहीं आएगा, ई जी हमको करना है इसको, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो पहला है लेवल यानी कि सब्जेक्ट Phase Relation वो कंप्लीट हो जाता है। अब दूसरी बात आती है कि इंट्रा फेसेट Phase Relation क्या होता है। तो इंट्रा फेसेट रिलेशन में जे के एम एन पी आर, देखिए हर एक, अ, उसके बाद में दो अल्फ़ाबेट के बाद में यानी कि इनका सीक्वेंस चला आ रहा है, लेकिन क्या है इसके बीच में एक एक अल्फ़ाबेट का गैप है। जैसे कि जे के बाद के, तो जे के कंपनी भी हो सकती है, ठीक है। मतलब एक एग्जाम्पल, एक ट्रिक बता रही हूँ याद करने के लिए, अभी पूरी ट्रिक भी बताऊंगी आपको कि कैसे आप इसको याद कर सकते हैं। तो जे के, के के बाद क्या आता है, एल आता है, लेकिन एल यहाँ पे क्या है, ये स्किप है। एम और एन आ गया, एन के बाद ओ आता है, फिर पी, फिर क्यू, फिर आर आता है। अब देखिए यहाँ पे एम एन ओ ओ के जस्ट बाद पी और पी के बाद क्यू और फिर आर। यहाँ पे दो दो अल्फ़ाबेट के बाद में था, यहाँ पे क्या है, एक एक अल्फ़ाबेट के बाद में जो है एक एक अल्फ़ाबेट को स्किप करके फिर उसका नेक्स्ट अल्फ़ाबेट को जो है लिया गया है। अब जे के एम एन पी आर, ठीक है, जे के मैरिज हॉल। अब इसकी हम एक ट्रिक बना सकते हैं कि जे के कंपनी में मेरा दोस्त नवीन पी आर है, ठीक है। तो हम इसको एक क्या कर सकते हैं, एक ट्रिक लगा सकते हैं इसको याद करने के लिए कि जेके कंपनी में मेरा दोस्त नवीन पीआरओ है, पीआरओ है, यानी कि अब हमने जैसे कि ये, ये एक ट्रिक लगा ली। अब हमको अगर फेसेट की बात आएगी तो हम याद करेंगे कि जेके मैरिज, जेके कंपनी में मेरा दोस्त नवीन वो क्या है, पीआरओ है, ठीक है। तो मतलब हम कोई भी ट्रिक लगा करके, मतलब इजी फॉर्म में ट्रिक्स इसलिए लगाई जाती है कि जिससे हम इजी फॉर्म में किसी भी चीज़ को एक लॉन्ग टाइम तक की अपने माइंड में क्या करके रखें, रिटेन करके रखें। तो इजी फॉर्म में याद करने के लिए हम डिफरेंट टाइप्स की ट्रिक्स लगाते हैं। मुझे जो इजी लगा वो मैंने आपको बताया है। अगर आपके मन में कोई और ट्रिक हो तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। खैर, तो ये बात रही हमारी इंट्रा फेसेट की, ठीक है। तो ये हो गया जे के एम एन पी आर, तो ये हमारा क्या हो गया, इंट्रा फेसेट phase relation. अब तीसरा जो हमारा लेवल आता है वो आता है इंट्रा एरे phase relation. अब इसमें क्या है, इंट्रा एरे phase relation में T U V W X Y, ये देखिए ये पूरा कंटिन्यू चल रहा है, चला आ रहा है, T U V W X Y. तो अब ये ध्यान रखिएगा, अगर टी से कोई चीज़ स्टार्ट हो रही है तो वो T U V W X Y, तो ये जो सीक्वेंस है लाइन से चला आ रहा है, तो ये हमारा हमेशा क्या होगा, कौन सा लेवल होगा phase relation का, एरे, यानी कि एक पंक्ति में। देखिए इसको अगर हम इस प्रकार से कोरिलेट करें कि यहाँ पे बात क्या हो रही है, एरे बन रही है, एरे यानी कि एक पंक्ति क्रिएट की जा रही है। तो यहाँ पे टी, टी के बाद यू, यू के बाद वी, वी के बाद डब्लू, डब्लू के बाद एक्स और एक्स के बाद वाई, यानी कि एक सीक्वेंस चला आ रहा है, एक एरे बनता चला आ रहा है, एक लिंक बनता चला आ रहा है, एक क्या हो रहा है, एक पंक्ति बनती चली आ रही, एक सीक्वेंस वाइज, एक सीरियल नंबर से चला आ रहा है, है ना। तो ये हमारा क्या क्या कहलाएगा, ये हमारा इंट्रा एरे phase relation कहलाएगा।
वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर बताएं कमेंट करके, और आगे भी मेरी कोशिश रहेगी कि जो है मैं इससे रिलेटेड और भी जो भी इंफॉर्मेशन मुझे मिलेगी वो मैं आपके साथ शेयर करती जाऊंगी। मैंने अपने टाइम पे बहुत सारे नोट्स प्रिपेयर किए थे, तो उन्हीं नोट्स के थ्रू जो है मैं आप लोगों को डिफरेंट डिफरेंट ट्रिक्स के थ्रू आपका जो भी कंसेप्ट है उसको क्लियर करने की पूरी कोशिश कर रही हूँ और आगे भी करती जाऊँगी। अगर आपका मन किसी और टॉपिक को पढ़ना चाहता है, अगर आपको किसी टॉपिक को लेकर के कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताएं। CC में Rounds and levels के बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Rounds and levels का जो वीडियो है उसका जो है लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, अगर आप चाहें तो उसको देख सकते हैं, जिससे आपके दिमाग में Rounds and levels से रिलेटेड जो भी कंफ्यूजन होगा वो भी दूर हो जाएगा। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। Thank you.